नमस्कार, कुमार astro science में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कन्या लगन के लिए, virgo ascendants के लिए 13 फरवरी 2023 से 14 मार्च 2023 तक के Monthly Prediction के विषय में। ये जो Monthly Prediction है यह लगन के आधार पर आधारित है, तो आप इसे अपनी लगन राशि के अनुसार ही देखें। तो आइए देखते हैं प्लेनेट आपके लिए क्या खुशियों की सौगात लेकर के आ रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे बुध ग्रह के बारे में। बुध ग्रह जो कि आपके रूलिंग प्लेनेट भी माने जाते हैं, और बुध ग्रह 7 फरवरी 2023 से 26 फरवरी 2023 तक मकर राशि में गोचर कर रहे हैं। ये आपके फिफ्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं और बुध ग्रह आपके लिए आपके फर्स्ट और आपके टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के फिफ्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। और बुध ग्रह यहाँ पर उत्तराषाढ़ा नक्षत्र सूर्य के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। ये जो समय रहेगा, यह समय आप अगर किसी से प्यार करते हैं, लव का प्रपोजल देना चाहते हैं, इन सब चीज़ों के लिए उत्तम रहने वाला है। इन सब चीज़ों को आप अपने जीवन में आता हुआ देखेंगे। इस समय में आपके दिल और दिमाग के अंदर एक प्यार भरा संगीत बजते हुए आप देख पाएंगे। जो स्टूडेंट हैं इस समय में एजुकेशन के साथ साथ किसी न किसी प्रकार से किसी रिलेशन के अंदर परिणित हो सकते हैं। और अगर आप कोई जॉब भी करते हैं तो भी आपका कोई भी कार्य है, आप इस समय में किसी न किसी प्रकार से किसी लव रिलेशन के अंदर एंटर हो सकते हैं। एजुकेशन के लिए समय स्टूडेंट के लिए अच्छा रहने वाला है, वे एजुकेशन के अंदर अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा, ये समय आपको कुछ ऐसी नॉलेज, टेक्निकल नॉलेज भी हो सकती है या टेक्निकल चीज़ों के माध्यम से कोई ऐसी नॉलेज जिसे आप अपने आगामी भविष्य में अपने करियर के तौर पर इम्प्लीमेंट करके लाभ प्राप्त कर पाएँ। ऐसा यहाँ पर कोई एजुकेशन आप प्राप्त करने का सौभाग्य आपको प्राप्त होता हुआ दिखाई देता है, जिसके माध्यम से आप आने वाले समय में काफ़ी धन प्राप्त कर पाएंगे। समय आपके लिए उत्तम बना हुआ है। इसके बाद 27 फरवरी 2023 से 15 मार्च 2023 तक बुध ग्रह कुंभ राशि में आ जाएंगे। अब देखिए, बुध ग्रह जैसे ही कुंभ राशि में आते हैं तो ये जो समय बताता है, इस समय में विशेष तौर से आपको अपने ऋण के लिए, अगर आपको ऋण की आवश्यकता पड़ती है तो बहुत सोच समझ करके लेना चाहिए। इस समय में शत्रु भी आपको कुछ परेशानी देने का कार्य कर सकते हैं, परंतु यहाँ पर सूर्य है जो कि शत्रुओं से आपको बचाते रहेंगे। फिर भी शत्रुओं को नज़रअंदाज ना किया जाए। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में हो या आपके स्वयं के कुछ एनिमी हो, उन्हें नज़रअंदाज ना किया जाए। इस समय में आपको अपने और अपने स्पाउस के, अगर आप मैरिड हैं तो अपने स्पाउस के लिए, अदरवाइज अपनी हेल्थ के लिए थोड़ा सा केयरफुल है। कुछ धन आपका मेडिकल मेडिसिन के ऊपर खर्च हो सकता है, माइनर सा होगा, ज़्यादा नहीं होगा, परंतु कुछ हो सकता है, खर्च करना पड़ सकता है। इसके बाद बात करेंगे देवगुरु बृहस्पति के बारे, सूर्य के बारे में। सूर्य के 13 फरवरी से 14 मार्च 2023 तक कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं। और देखिए, सूर्य आपके लिए आपके ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके सिक्स हाउस में गोचर कर रहे हैं, जो कि शनि के साथ और शनि की राशि में है। और सूर्य के यहाँ पर मृगशिरा नक्षत्र मंगल के नक्षत्र में गोचर करेंगे। तो देखिए, जैसे मैंने बताया अभी कि आपका कुछ धन मेडिकल मेडिसिन हॉस्पिटल इत्यादि के ऊपर खर्च हो सकता है। शत्रु आपको परेशानी देने का कार्य कर सकते हैं। अगर आपके गवर्नमेंट के लिए कुछ ड्यू पेंडिंग है तो इस समय में आप उन्हें आसानी से पे कर पाएंगे, ऐसा यहाँ पर पता चलता है। कुल मिलाकर के हेल्थ के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम दिखाई देती है, परंतु ज़्यादा नहीं, मेडिसिन समय पर लेंगे और आपके कार्य आसानी से हेल्थ के लिए सही रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं दिखाई देगी।
इसके बाद बात करेंगे मंगल ग्रह की। मंगल ग्रह तेरह नवंबर 2022 से 12 मार्च 2023 तक वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं। ये आपके नाइन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं और मंगल ग्रह आपके लिए आपके थर्ड और आपके एट्थ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके नाइन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं और मंगल ग्रह यहाँ पर रोहिणी नक्षत्र, चंद्रमा के नक्षत्र में गोचर करेंगे। तो ये जो समय रहेगा, ये समय आपको यात्राएं कराने वाला होगा। लॉन्ग डिस्टेंस की यात्रा इस समय में आप कर सकते हैं। यात्राओं के माध्यम से कुछ लाभ प्राप्त होना, नेम फेम मिलना, अच्छे क्लाइंट कस्टमर आप जनरेट कर पाएँ, सिबलिंग्स से मिलने का कोई अवसर प्राप्त हो, ऐसा भी हो सकता है। पड़ोसियों के साथ कहीं घूमने जाने का अवसर प्राप्त हो, ऐसा भी यहाँ पर प्रतीत होता है। और अगर आप राइटिंग इत्यादि का कोई कार्य करते हैं तो ट्रैवल करते हुए कुछ अच्छा राइटिंग या लेख आप लिख पाएंगे, ऐसा यहाँ पर पता चलता है। इसके साथ साथ इस समय में आप अपने स्पाउस के परिवार वालों से भी कुछ लाभ, धन लाभ, नेम फेम प्राप्त कर पाएंगे। समय आपके लिए उत्तम बना हुआ है। किसी शासन प्रशासन से रिलेटेड अगर आपका कोई कार्य है, शासन प्रशासन से रिलेटेड कोई कार्य है, तो उनके माध्यम से किसी अधिकारी के द्वारा आपको सम्मानित किया जाना यहाँ पर देखा जा सकता है। इसके बाद बात करेंगे गुरु ग्रह के बारे में। गुरु ग्रह देवगुरु बृहस्पति तेरह अप्रैल 2022 से 21 अप्रैल 2023 तक मीन राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि आपके सेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं। और देवगुरु बृहस्पति आपके लिए आपके फोर्थ और आपके सेवेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के सेवेंथ हाउस में गोचर करेंगे और देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर उत्तराभाद्रपद नक्षत्र शनि के नक्षत्र में गोचर करेंगे। देखिए, जो समय रहने वाला है, यह समय आपके घर परिवार के अंदर काफ़ी धार्मिक रहने वाला है। इन सब चीज़ों में आप धार्मिक रहेंगे, आपके माता पिता की हेल्थ भी अच्छी रहेगी, वे भी रिलीजियस कार्यों से जुड़े रहेंगे। व्हीकल इत्यादि है उसका आप अच्छी प्रकार से उपभोग कर पाएंगे। ये समय में आप देखेंगे कि आपका जो स्पाउस है या पार्टनर है, बिजनेस पार्टनर है, वो काफ़ी रिलीजियस होगा। धर्म कर्म के कार्यों को करने की उसके अंदर रुचि जागृत होगी और वो उन कार्यों को करके अपने मन के अंदर एक अजीब सी शांति से अलौकिक शांति कहते हैं वो प्राप्त कर पाएगा और अपने आपको और आपके कार्य व्यवसाय में वो तरक्की प्राप्त प्रदान करा पाएगा। और अगर आप अपने पार्टनर से कुछ धन लाभ अपने कार्य व्यवसाय के लिए लेना चाहते हैं या घर के लिए कुछ धन या व्हीकल के लिए कुछ धन लेना चाहते हैं या एडवाइस लेना चाहते हैं, वो इस समय में आपको प्राप्त हो जाएगी, उसका आप सदुपयोग कर पाएंगे। तो समय आपके लिए उत्तम बना हुआ है। और इसके साथ साथ जिन बच्चों का विवाह अभी तक नहीं हो पाया है, तो इस समय अंतराल के अंदर बच्चों का विवाह होना, अच्छे रिश्ते आना, किसी अच्छे रिश्ते को सेलेक्ट कर पाना और इसके साथ साथ वैवाहिक जीवन में परिणित हो पाना यहाँ पर देखा जा सकता है। समय आपके लिए उत्तम बना हुआ है। इसके बाद शुक्र ग्रह की बात करते हैं। शुक्र ग्रह पंद्रह फरवरी 2023 से 11 मार्च 2023 तक मीन राशि में गोचर करेंगे। शुक्र ग्रह मीन राशि में गोचर कर रहे हैं जो कि आपके सेवेंथ हाउस में है और शुक्र ग्रह आपके लिए आपके सेकंड और आपके नाइन्थ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके सेवेंथ हाउस में गोचर करें और शुक्र यहाँ पर पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र गुरु के ही नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। तो देखिए, इस समय आपके लिए काफ़ी उत्तम बना हुआ है। इस समय में आपके पास कई प्रकार से धन आना, इसके साथ साथ धन के साथ साथ आपको भाग्य का सपोर्ट प्राप्त होना और आप इस समय में अपने स्पाउस के माध्यम से, अपने पार्टनर के माध्यम से कुछ शॉर्ट डिस्टेंस की या ये कहें लॉन्ग डिस्टेंस की टूर ट्रैवल पर भी जा सकते हैं, ऐसा यहाँ पर पता चलता है। शॉर्ट टर्म के लिए पर थोड़े समय के लिए जा सकते हैं। घूमना जाना, होटल, मॉल, रेस्टोरेंट इत्यादि का आपको सुख प्राप्त होना, इन सब चीज़ों का लाभ ये आपको प्रदान करते हैं। काफ़ी एंजॉयमेंट से भरे रहेंगे, सभी प्रकार के वैवाहिक सुखों का आप अनुभव प्रदान करेंगे। अच्छे उत्तम वैवाहिक जीवन में आप अच्छी प्रकार से परिणित हो पाएंगे, उनका सुख उपभोग करेंगे। इन सब चीज़ों का लाभ आपको ये प्रदान करने वाले हैं। इसके बाद शनि ग्रह की बात की जाए तो शनि ग्रह 17 जनवरी 2023 से 29 मार्च 2025 तक कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि अपनी ही दूसरी राशि कुंभ राशि में आपके सिक्स हाउस में गोचर कर रहे हैं। ये आपके फिफ्थ और सिक्स हाउस के लॉर्ड होकर के सिक्स हाउस में गोचर करेंगे और शनि ग्रह यहाँ पर धनिष्ठा नक्षत्र मंगल के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। देखिए ये जो समय ये जो समय रहेगा, ये समय वैसे तो शनि ग्रह यहाँ पर आपके शत्रुओं को परास्त करते रहेंगे, फिर भी शनि यहाँ पर होने से आपके शत्रु कुछ ना कुछ अपनी एक्टिविटी करेंगे ज़रूर, परंतु उससे आपको कोई हानि होने वाली नहीं है। इसके साथ साथ अगर इस समय पे आपको कोई ऋण इत्यादि लेना पड़ता है या लोन इत्यादि आप लेते हैं तो उसके लिए थोड़ा सा एक बजट बना कर लें कि किस प्रकार से आप उसे पे करेंगे। अदरवाइज इस समय में लिया हुआ ऋण ऋण आपको मिल जाएगा आसानी से, मिल आसानी से क्या थोड़ा सा थोड़ा सा भागदौड़ करके मिलेगा, मिल तो जाएगा परंतु उसे पे करने में दिक्कत आ सकती है। तो इसलिए आप जितना आपको आवश्यकता है, जितनी आपको रिक्वायरमेंट है, उतना ही आप धन लेकर के चलेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद बात करेंगे राहु ग्रह के बारे में। राहु ग्रह 12 अप्रैल 2023 से 30 अक्टूबर 2023 तक मेष राशि में गोचर कर रहे हैं। देखिए राहु का यहाँ पर गोचर और ये यहाँ पर भरणी नक्षत्र शुक्र के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे अगर आप मैरिड हैं या आपके बिजनेस पार्टनर हैं तो आप देखेंगे कि आपके स्पाउस की वाणी और आपके पार्टनर की वाणी, बिजनेस पार्टनर की वाणी काफ़ी रूढ़ी हो गई है। उनकी वाणी में मिठास नहीं दिखाई देगा। किसी न किसी प्रकार से आपको एक प्रताड़ित करने वाले शब्द सुनने को मिल सकते हैं, तो परंतु उससे आपको किसी प्रकार की परेशानी नहीं फेस करनी ना। इन सब चीज़ों से आपको बचकर रहना है। जो कुछ ये बोल रहे हैं थोड़े समय के लिए है, बोलने दें, नज़रअंदाज करने का प्रयास करेंगे, लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके साथ साथ इस समय में आपको अगर कोई डिजीज़ है तो डिजीज़ में आप अगर किसी डॉक्टर से मेडिसिन ले रहे हैं तो मेडिसिन को एक बार गूगल पर सर्च कर लें या मेडिकल से जो जो भी आप मेडिसिन लाए हैं उसकी एक्सपायरी वगैरह चेक करके खाएंगे तो हेल्थ के लिए उत्तम रहने वाला है। इसके साथ साथ जब राहु ग्रह यहाँ पर आए हैं तो ये किसी न किसी प्रकार से अगर आपकी एज ज़्यादा है, सिक्सटी प्लस है, सिक्सटी सिक्सटी फाइव प्लस है, तो आपको पाइल्स जैसी प्रॉब्लम यहाँ पर दे सकते हैं। तो इसलिए आपको खाने पीने की चीज़ों में विशेष तौर से ध्यान रखना चाहिए और ज़्यादा तला भुना भोजन इस समय में आपको नहीं लेना चाहिए। अगर इस तरह की कोई डिजीज़ है तो उसके लिए डॉक्टर से कंसल्ट लेकर चलें और जो भी मेडिसिन देते हैं उसकी कम से कम एक्सपायरी तो अवश्य चेक करके तब खाएंगे तो लाभ प्राप्त हो पाएगा। इसके बाद बात करेंगे केतु ग्रह के बारे में। केतु ग्रह 12 अप्रैल 2023 से 30 अक्टूबर 2023 तक तुला राशि में गोचर कर रहे हैं। केतु आपके सेकंड हाउस में गोचर कर रहे हैं और केतु यहाँ पर स्वाति नक्षत्र राहु के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। देखिए केतु का यहाँ पर गोचर ये आपको अचानक से सडन से कुछ ना कुछ धन लाभ कराएगा, परिवार में बढ़ोतरी भी कराएगा, परिवार में खुशियों का माहौल देगा, परंतु अचानक से दुख भी देगा, परेशानी भी दे सकता है। आपको अपनी वाणी के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहना चाहिए।
जितने शब्द आप बोलते हैं तोल मोल करके बोलें, अनुचित शब्द किसी को ना बोलें, अदरवाइज आने वाले समय में आपके द्वारा बोले हुए शब्द आपको परेशानी दे सकते हैं। इस समय में आप जो भी कुछ भोजन ग्रहण करें तो उसे शुद्ध और शुद्ध और सात्विक भोजन ही इस समय में ग्रहण करें तो जाकर के आपकी हेल्थ यहाँ पर उत्तम बनी रहेगी। तो ये था सूर्य से लेकर के राहु केतु प्लेनेट ट्रांजिट में प्लेनेट के मूवमेंट के ऊपर वर्णन। अब बात करेंगे मून के ट्रांजिट के विषय में। तेरह चौदह फरवरी का समय आपके लिए उत्तम रहने वाला है। इस समय आपको रिलीजियस ट्रैवल दिला सकता है, कुछ ट्रैवल इत्यादि आप करेंगे, ट्रैवल करने से लाभ प्रदान होगा। इसके बाद पंद्रह सोलह फरवरी का समय, ये समय आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है। इस समय में धन लाभ आपको होना, आपके घर के अंदर व्हीकल इत्यादि का सुख आप प्राप्त कर पाएँ, अच्छे घर का सुख प्राप्त हो, माता पिता का सुख प्राप्त हो, पेट्स इत्यादि भी इस समय आनंद में रहेंगे, सब सभी के लिए आनंददायी, ये आनंददायी समय आपके लिए रहने वाला है। इसके बाद सत्रह अट्ठारह सत्रह अट्ठारह फरवरी का समय, ये समय स्टूडेंट के लिए अच्छा अच्छा रहने वाला है। स्टूडेंट इस समय में अपने एजुकेशन के अंदर अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। इसके साथ साथ अगर आप किसी से आ, लव का इजहार करना चाहते हैं तो प्रपोजल करना देना चाहते हैं तो इसके लिए उत्तम समय है, इस सब चीज़ों को प्राप्त कर सकते हैं, लाभदायी रहेगा। इसके बाद उन्नीस बीस फरवरी का समय, ये समय थोड़ा सा आपको केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। इस समय में आपको आपके मैटरनल अंकल और आंटी के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहना चाहिए, उनकी हेल्थ किसी प्रकार से ख़राब हो सकती है या आपको इस समय में उनसे मिलने जाने के लिए कुछ धन खर्चा करना पड़ जाए, ऐसा भी यहाँ पर प्रतीत होता है। कुछ धन आपका मेडिकल मेडिसिन पर खर्च होता हुआ दिखाई देता है। इसके बाद इक्कीस बाईस फरवरी का समय, इक्कीस बाईस फरवरी का समय आपके लिए उत्तम रहेगा। आप काफ़ी आनंदित रहेंगे, अपने पार्टनर के साथ अच्छे वैवाहिक जीवन का सुख प्राप्त कर पाएंगे। होटल, मॉल, रेस्टोरेंट इत्यादि में जाने का अवसर प्राप्त होगा। किसी धार्मिक प्लेस पर भी जाने का अवसर आपको प्राप्त हो सकता है। इसके बाद तेईस, चौबीस, पच्चीस, तो चौबीस पच्चीस तारीख में ये जो समय रहने वाला है, यह समय आपको विशेष तौर से अपने कुटुंब के सदस्यों की हेल्थ के लिए या वहाँ पर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो सकती है, देखने के लिए मिल सकती है, तो उनके लिए केयरफुल रहा जाए। इसके साथ साथ ये समय विशेष तौर से आध्यात्म के लिए उत्तम रहने वाला है। आध्यात्मिक कार्यों को अगर इस समय में आप करेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। तो कुल मिलाकर के समय केयरफुल रहने के लिए मैं बोलूँगा, इस समय का ध्यान रखा जाए। इसके बाद छब्बीस सत्ताईस फरवरी का समय, छब्बीस सत्ताईस फरवरी का समय आपके लिए अच्छा रहने वाला है। ये समय आपको आ, आप देखेंगे छब्बीस सत्ताईस फरवरी का जो समय रहेगा, ये समय आपको यात्राएं देने वाला होगा। यात्राएं करेंगे, धार्मिक यात्राएं भी हो सकती हैं और इसके साथ साथ कोई प्रॉपर्टी इत्यादि देखने जाने का अवसर भी प्राप्त आपको हो सकता है। इसके बाद 28 फरवरी और 1-2 मार्च का समय, ये समय आपको आपके कार्य व्यवसाय में उन्नति दिलाने वाला रहेगा। कार्य व्यवसाय में आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, समय लाभदायी बनेगा। इसके बाद 3-4 मार्च का समय, 3-4 मार्च का, तो यहाँ पर 2, 3, 4 मार्च का समय आपके लिए उत्तम रहने वाला है। इस समय में कार्य व्यवसाय में उन्नति होना, धन लाभ होना, मित्रों का सुख होना, प्रॉपर्टी का लाभ होना, नेम फेम प्राप्त होना यहाँ पर देखा जा सकता है। इसके बाद 5, 6, 7, तो यहाँ पर 6-7 मार्च का समय थोड़ा सा आपका धन, मेडिकल, मेडिसिन, हॉस्पिटल इत्यादि के ऊपर यहाँ पर खर्च करना पड़ सकता है। उसके लिए आप बजट बनाकर चलेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। टेंशन देने वाला समय होता है।
इसके बाद आठ नौ मार्च का समय, आठ नौ मार्च का समय आपके लिए काफ़ी उत्तम रहेगा। आप काफ़ी आनंदित रहेंगे, अपने हेयर स्टाइल, ड्रेसिंग सेंस इत्यादि के ऊपर कुछ धन खर्च करेंगे, आगामी भविष्य के लिए कुछ योजना बनाएंगे, लाभदायी समय है। इसके बाद बारह तेरह चौदह मार्च का समय, तो यहाँ पर तेरह चौदह मार्च का समय, ये जो समय रहेगा ये समय भी आपके लिए, एक मिनट यहाँ पर ये गया दस ग्यारह, दस ग्यारह मार्च का समय जो रहेगा ये समय आपको धन दिलाने वाला होगा। अचानक से आपको कुछ धन प्राप्ति यहाँ पर करा सकता है, या अचानक से अपने परिवार के साथ आपको घूमने जाने का अवसर प्राप्त हो, ऐसा भी हो सकता है। इसके बाद बारह तेरह चौदह, तो यहाँ पर तेरह चौदह मार्च का समय, ये समय आपको यात्रा कराने वाला, पड़ोसियों के साथ कोई ट्रैवल हो जाए, सिबलिंग्स के यहाँ जाने का अवसर प्राप्त हो, इसके साथ साथ कुछ राइटिंग इत्यादि का कार्य करते हैं तो उसमें आपको लाभ ये देने वाला रहेगा। कुल मिलाकर के समय उत्तम रहने वाला है, इस समय का भरपूर लाभ उठाने का प्रयास किया जाए। तो ये था कन्या लगन के लिए Monthly Prediction. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे चैनल पर प्रेमपूर्वक बने रहने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।